गुट मॉर्निंग लेडीज एंड चिंटलमेन हाई मैं हूँ सुमित सुबह के तीन बज रहे हैं और हम पैकिंग कर रहे हैं आज हम जाने वाले एक रोमान्चक सफर पर जो की है बुलेनाथ की नगरी के दारनाथ तो यह वाला ट्रिप होने वाला है फैमिली के साथ बाइक पर हम दो लोग सवार होंगे यानि कि मैं और मेरे पिछे नंदू और हम निकल पड़ते हैं अपने इस सफर पर चले फिर अपने थन्रू में समार होंगे फिर जल्दी आओ निकलो तर्मादी देखो भाई हम हैं राइडिंग वाले बंदे तो हम जाने वाले हैं अपनी बाइक से तो आपको पूरा एडवेंचर जो है रोड ट्रिप का कहा कहा हम रुके सब चीज एक एक डिटेल्स में आपको एकस्प्लीन करते हुए हम आगे बढ़ेंगे आप इंज्योय करेंगे हुआरे साथ इस जर्णी को हमारी जर्णी स्टार्ड हो रही थी वह पहुआ थी हलत्वारी से हम पहुचते भीमताल भीमताल के बाद हमारा आता है रानी खेत वीच में और भी छोटी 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 लोकेशनस आती है लेकिन मैं आपको बड़ी बड़ी लोकेशनस बता कर चल रहा हूँ लानी खेत से हम जाने वाले थे दोरहाट दोरहाट से हमारा आने वाला था चोकटिया चोकटिया से आएगा करण प्रियाग करण प्रियाग से हम पहुच देवाले थे रूत्र प्रियाग करण प्रियाग में भी आपको संगम में देखने को मिल लेगा वहाँ पे भी आप थ दिखाई देगा लेकिन वो संगम जो है आपको हरिद्वार वाले रूट से दिखाई देता है यूगि हमें इस रूट से नहीं दिखाई दिया और जो उपर से वीव था वो कंड प्रियाक से इस रस्ते में दिखाई दे जाएगा आपको और उसके बाद हम जाने वाले थे फाटा फाटा के बाद आप गाएगा लास्ट स्टॉप इच सून प्रियाक मेरा जब भी पहाड़ों पर नाइट करना होता है तो मैं कोई ना कोई ऐसी जगह तलाश करता हूँ जहां पर बैठ कर मुझे थोड़ा सुकून में और प्रकरती के साथ बैठने का मौका में और एकांत में बोजन का अनन्द लिया जाए ये जगह भी कुछ ऐसी थी एक हलकी हलकी महसूस करने वाली आवाज और चिडियों की जाट और सामने से पोरा पहाड़ों की वादिया देख रहे हैं थी दिल को बहुत सुकून मिलता है ऐसी जगह हम जब ब्रेकफास्ट अपना लंच ये डिनर करते हैं तो और फिर लंच करने के बाद खुद को थोड़ी एनरजी देने के बाद हम निकल पड़ते हैं अपने आदी सफर के रहे खाना खाने के बाद हमने करीब मुश्किल से पचास किलोमीटर ही ड्राइब किया होका कि एक शांत सी जगह दिखी तो मन किया थोड़ा गाड़ी रोप करके क्यों ना एक ब्रेक लिया जाए यह हमारा दूसरा प्रेक था यहाँ पर अब अंदर से यहाँ पर मन तो दोनों का यह कर रहा था सोने का लेकिन पोले कॉन तो यहाँ पर हम थोड़ा रेस्ट करते हैं करीब 20 से 25 मिलट एक नीद भी निकाली और नीद निकालने के बाद हम फिर आगे चल दिये अपनी मंजि तो अभी हमें बार अबच के 10 मिलट हो चुका है यार अबचे हम लोग यहाँ पर आए थे अब हम पहुंचेंगे चकोटिया यह सोबर तक तो यहाँ था लग रहा था कि जने कितना हंदा हो रहा होगा लेकिन आप ज़से ज़से टाइम ओवर होता हुगा है वैचे वैचे करता हुगा है शली होगे वैचे आगी मिलते हैं कि अप्डेट यह है, हम कोचर से निगल चुके हैं, कंड पर्याग हमारा आने वाला है, दो बजने ही वाला है, और अभी हमारी डेस्टिनेशन गची है, 143 किलो मीटर, सोन पर्याग के दानाज 159 कंड पर्याग 35, 35 किलो मेटर राजा कि यह कंड पर्याग हारे हारे, चाहँ खूची है, वाल कहानी से लें, कंड पर्याग कर्ण पर्याग के लिए अभी हम उपर की तरफ निकल गया है, दो रस्ते से एक नीचे कंड प्रयाग की तरफ जा रहा था और एक उपर जो है, वो केदानाज की तरफ जा रहा था, अभी यहां से कंड प्रयाग का जाएं जू दिखातें जो गाओं अभी आप सामने देख पा रहे है उस गाओं का नाम महाबारत के गण के नाम पर ही लगा गया था कर्ण प्रयाब जो कि कर्ण को समर्फित है और जिस स्थान पर अभी कर्ण मंदिर है उस स्थान पर किसी समय एक पानी में उबरी हुई शिला हुआ करती थी जिस पर कर्ण अपने पिता सुर्दीव की अराजना किया करती थे और मावारत के अंत समय में कर्ण का दासंसकार भी उसी शिला पर शिली कृष्ण ने अपने हाथ से संतुलन बनाए लग कर किया था और कहा जाता है कि बखवान शिव और मा गंगा ने कर्ण को शाक्षात यहां पर दर्शन दिया था कई वर्ष पहन है जिस स्थान पर आज कर्ण बंदिर है वह स्थान कभी जल के अंदर हुआ करता था और किवले कर्ण शिला नामत का पत्थर जल से बहार उबरा हुआ था और यह अलग मंदा और पिंडर नदी का खूपसूरत सा संगम भी है यही जाता है उदर उपर बदरीनाथ के लिए यह जैसे गाड़िया रही है और यह यहां पर संगम अब ही हमको थोड़ा आफ रोड़िंग करनी पड़ेगी यहां पर अबलग पहाणों पर और यह हाईवे वाली फीलिंग हा जाए ना क्या पर आप हम पहुंच गए अधर प्रयाग आने वाला है 26 किलो मीटर बाकी है तो अभी गारी रुकी होगी ना और सारे जवान वगरा सब ठीक है प्रयाँ चृट यहिं को तॉकी यहाँ और के आखिरकार लंबा सफर तैय करने के बाद हम लोग पहुंचते हैं रुद्र प्रयाद जो कि मन्दाकनी और अलकनन्दा का संगम है जिसके फ्लाइवर पर अभी हम लोग खड़े हैं पुछी दिखाई नहीं दे रहा भाई उत्राकंड में हमें पात संगम देखने को मिलते हैं पहला संगम है हमारा विश्नु प्रयाग दूसरा है नंद प्रयाग तीसरा है कंड प्रयाग चौदा है रुद्र प्रयाग पांचवा है तेव प्रयाग जिसमें से हमारे रस्ते पर जो दो प्रयाग पड़े थे पहला था करंट प्रियाग और दूसरा है रुद्र प्रियाग जो की बहुत खूब सूरत हैं दोनों ही संगम जोतना मुझे पता है उतना एक्सपेट कर देता हूं आपको यह वाली जो नदी आप देख रहे हैं यह है मंदाकनी जो की बहुती मंद मंद चलती है जो केतानात मंदिर के बगल से होती हुई रुद्र प्रियाग संगम तक अलखनंदा नदी से आके मिल जाती है और यह दोनों नदी देव प्रियाग पर जाकर भागी रती नदी से मिल जाती है और फिर इस संगम के आगे की यह संयुक नदी पालकंगा कहलाती है यहां पर ना चाहते हुए भी एक ब्रेक हमें लेना पड़ जाता है क्योंकि मौसम इतना खराब हो चुका था कि ड्राइब करना पॉसिवल नहीं था कि हैवी रेन स्टार्ड हो गई थी कि हमें गाड़ी को और खुद को कवर करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया था तो एक ब्रेक के चकर में हमारा एक से डेड़ घंटा वेस्ट हो गया इसकी वज़े से हम अल्रेडी लेट थे और लेट हो चुके सिर्थ अभी हम है रोद्र प्रयाग और सोन प्रयाग पे बीच रस्ते में जहां से हमारी जो जहां पर हमें स्टे करना है होटेल करीब पचास किलो बीट है पतानिया आपको दिख पा रहा होगा की नहीं लेकिन नदी पे जो चमक पर रिया लाइट की मतलब ऐसा लग रहा है जैसे मैं गंगा नदी के किनारे किनारे चल रहा हूँ कि अभी रोड तो एकदम मतलब सुभान अला है कहां गड़ा आजाए कुस पता नहीं किस गड़े में गुल जाए टायर कभ डिस्वेलेंस हो जाए कह नहीं सकते है कि इधर है इधर है कि क्या शांगदार रोड होई है की हमार इंगात ऑर और के मारे कहां बहुत Speaker 2 हfeit छड़ा थाल है dat अजिए तो यह उच्छिप और झ्टल नहीं आ पार आए बसकी ऑप यह घाएंड-जाता है कि अधार है ना कि चड़ भी है ओफ रोडिंग भी है मस्ट अडवेंचर हो गया हाथों की लग चुकिया पूरी तरीके से क्लच दबाते दबाते एक्सिलेटर देते देते और बंकी बैठे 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 बता बंको पैठने में तिक्कत हो रही है वह भाई केली आया तूर है अधार है वह भाई लाइन लगा दिनने तो यह मतलब एक से देड़ गंटे कर पैच तो एक दम पूरी तरीके से खतम है अगरा आशाब को जंगल से छोड़ दिया खटे ही पूद मारी ए रोड़ तर को सामनी की दिवाली तो अब तो अधारिया इस तर्द कर रहें है अब के अधार यहां में जाब ग्म्रा आजके है अब पाच मुझे से ड्राइब कर रहें है अधा बहुत भूत पूद कर रहें है इस एचिए कि अट रुट हुंग और भाई पाट आर गारी पूरी कुंद तेटिस किलो मीटर और दो वाई मैं यह एए टारा है के जाए के आध जाए कि वारा वजे अपने तना हो चुका है तरय जो टांगे पाइनली पहुंच गए बारा वजे ताइम दिखाते हैं ताइम ताइम क्या टाइम हो गया बारा बचके बीस मिनट होने को ला है ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी आठ नो बज रहे होगा ये गड़ी सही चल रही है अभी बारा बचके बीस मिनट हो चुका है रात के और सुबह पांच बजे उठके हमें ट्रैक प करते हैं फिर इसके बाद सोते हैं और फिर मिलेंगे कल सुबह और आगे की कानी कल सुबह बताते हैं ओके बुड़ नाइट बबाई झाल झाल